नमस्कार। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग वन परीक्षा 2023 प्रीलिम आप लोगों के ऑलरेडी हो चुके हैं। मेंस का जो एग्ज़ाम है वो उसकी एक जो टेंटेटिव डेट है कि 25 फरवरी को ये एग्ज़ाम होना है। यही आप फाइनल डेट लेके चलिए, जब तक कोई प्रॉपर नोटिफिकेशन नहीं आ जाता है, केवल जो कॉमन बातचीत होती है इन पे र्यूमर्स पे काम नहीं चलता है इन पे। अगर हम लोग आज की 20 दिसंबर को ख़त्म कर दें तो अभी अपने पास जो बचा हुआ टाइम है इसके लिए टेन डेज़ आपके पास दिसंबर के हैं, थर्टी वन डेज़ जनवरी के हैं और फरवरी में हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर लें, टेन डेज़ और फोर्टीन डेज़ का सेक्शन, तो अराउंड टेन डेज़ आपके पास फरवरी में। कुल मिला के ओवरऑल अभी भी आपके पास फिफ्टी वन डेज़ हैं या फिफ्टी डेज़ ले लीजिए। प्रिपरेशन के लिए आपके पास अभी फिफ्टी डेज़ का टाइम है। इसमें भी अभी आपके अराउंड टेन ट्वेल्व डेज़ हैं जो वेस्टेज होंगे। प्रीलिम में होगा नहीं होगा इसमें कुछ जाएँगे, कुछ लोग सिविल पे ध्यान दे रहे होंगे, तो वैसे लगभग दस पंद्रह दिन और जाएँगे। तो आपको अगर फिफ्टी डेज़ मिलते हैं वो भी इनफ है, थर्टी फाइव डे भी मिलते हैं तब भी आप काफ़ी हद तक कवर चीज़ें कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये कम टाइम है, इनफ टाइम है प्रिपरेशन के लिए। अगर आपको सिक्स मंथ या वन ईयर भी दे दिया जाए तब भी प्रिपरेशन वही होती है। बस होता क्या है, ज़्यादा टाइम हो जाता है तो आप चिल मारते रहते हैं, आराम से धीरे धीरे पढ़ते रहते हैं, बस वो रहता है। अभी क्या है, प्रेशर बढ़ा रहेगा, बिल्कुल हाइपर रहोगे, रैपिड जल्दी जल्दी पढ़ोगे। एग्ज़ाम का जो पैटर्न है आप में से होगा क्या, लगभग फोर्टी फिफ्टी परसेंट ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जो पहले से इस सिस्टम का पार्ट है, एक दो बार मेंस लिख चुके हैं, उन्हें एक बेसिक आइडिया है। कुछ नए हैं तो उनके लिए है थोड़ी जानकारी कि अपना यहाँ जो पेपर होता है उसमें 150 टोटल क्वेश्चंस आते हैं। दो सेक्शन है इसमें। पहला सेक्शन है ए या खंड ए, जिसमें 50 क्वेश्चन होंगे, 50 क्वेश्चंस। ये क्वेश्चन बाय लार्ज एमपी और जो अपना है हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, उससे ये वाला पार्ट है। केवल इसमें एमपी जी के ही नहीं है, आपके अपना जो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी है उससे भी रिलेटेड क्वेश्चन इसमें आते हैं। सब कुछ इन्होंने ये 50 क्वेश्चन में डाल दिया। जो बी सेक्शन है, हाँ ये ए सेक्शन जो है इसे आपको इंडिविजुअली पास करना होता है, ऐसा ना हो कि आपके इसमें कम मार्क्स आ जाएं।
इंडिविजुअल के भी इशू हैं, कई बार हम लोग इसे बहुत ज़्यादा हल्के में ले लेते हैं, लगता है अभी तो प्रीलिम निकाला है, हमारा तो निकल ही जाएगा, हमने भाई छः बार पाँच बार प्रीलिम निकाल चुके हैं, हमारा निकल जाएगा, हम लोग इसको अच्छे से हैंडल कर लेंगे। तो इसे हवा में मत लें। जिन्होंने चार चार पाँच पाँच बार प्रीलिम निकाल के चार चार बार इंटरव्यू में बैठे हैं, वो लोग भी इस सेक्शन की वजह से बाहर हो गए। फिफ्टी क्वेश्चन है, आप कोशिश करिए फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स क्वेश्चन इसमें इजीली हैंडल हो। देखो टोटल फायर फाइटिंग है एसीएफ की पोस्ट के लिए। रेंजर तो एक लेवल की है, रेंजर से एसीएफ बनने में आपको दस साल लग जाएंगे, दस ग्यारह साल है। तो बेहतर है आप एसीएफ को टारगेट करके चलें। फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स तक टारगेट लेके चलो, अदरवाइज थर्टी थर्टी फाइव अगर आप लेके जाते हैं तो फिर क्या है, जैसे ही मेंस दे दोगे फिर आपके ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, होगा कि नहीं, मेंस क्लियर होगा कि नहीं, मेंस निकल जाएगा, बॉर्डर पे निकला फिर हाइपर हो गए, इंटरव्यू में कम मार्क्स ना आ जाए, फिर इंटरव्यू, वो हमेशा बॉर्डर लाइन के प्रेशर रहता है। तो बेहतर है आप ये ऐसा पार्ट है जिसमें आप अच्छा कर सकते हैं उसे करो। इसमें आप एम पी जी के के लिए दो बुक्स यूज़ कर लीजिए। यूट्यूब चैनल पे जो टॉपर्स हैं 2020 बैच के, first rank, third rank, fourth rank, इन सब के इंटरव्यू पड़े हुए हैं। उन्होंने एम पी जी के का कहाँ से पढ़ा है, जनरली दो बुक रेफ़र करते हैं जीके की, आप उनमें से उनके इंटरव्यू एक बार देख लेना, वहाँ पर आपको जीके की इजली दो बुक्स मिल जाएंगी। दोनों को आप प्रॉपर पेज टू पेज सही से पढ़ डालिए। सेकंड पेपर है वानिकी और सामान्य विज्ञान। इसमें दस यूनिट है और हर यूनिट से दस दस क्वेश्चन, सौ क्वेश्चन आते हैं। तीन सौ मार्क का ये रहा, पचास मार्क ये पचास क्वेश्चन, तीन मार्क डेढ़ सौ का ये रहा, टोटल साढ़े चार सौ का है। इंटरव्यू बाद में देखा जाएगा, इसमें बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ता है इंटरव्यू से, पड़ता है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि सब कुछ तो मैन गेम यही हो जाता है। तीन घंटे का पेपर है, तो आप ये साढ़े चार सौ पे ध्यान दीजिए। ये जो बी सेक्शन है, सिलेबस ऐसा है कि बी सेक्शन को टेन यूनिट में डिवाइड किया। कुछ तो पुरानी यूनिट्स हैं जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इन्वायरमेंट, दस दस क्वेश्चन इनके, मैथ रीजनिंग के टेन क्वेश्चंस। एक है जनजाति, ये ट्राइबोलॉजी का जो आप एम पी जी के में पढ़ते हैं उससे काम नहीं चलेगा, थोड़ा डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है। टेन क्वेश्चन आते हैं, दो तीन क्वेश्चन होता तो एम पी जी के से पढ़ जाता है।
तो इसके लिए काफ़ी मार्केट मीन्स मार्केट में भी रिसोर्सेस अवेलेबल हैं, ऑनलाइन संविदा वगैरह की इनकी आती हैं, तो आप उन्हें देख लीजिए। जो ट्रैवल म्यूजियम है उसके पोर्टल पर काफ़ी बुक्स पड़ी हुई हैं, वहाँ पर संपदा के नाम से एक बुक आती है, कुछ हेल्प उसकी ले सकते हो। मेन है Forestry की फोर यूनिट, सब कुछ नहीं है भाई, सिक्सटी क्वेश्चन यहाँ से है। Forestry वाले पार्ट से अराउंड फोर्टी टू से फोर्टी थ्री क्वेश्चन आ जाते हैं आउट ऑफ हंड्रेड। बस क्योंकि नया पार्ट होता है तो थोड़ा लोग हाइपर हो जाते हैं कि Forestry है, Forestry इसी को पढ़ना है। ऐसा नहीं है कि केवल Forestry पढ़ते रहे, इन पर भी ध्यान देना है। बस हो ये जाता है कि डिटेल में अगर आपने बायोलॉजी पढ़ी, जितनी बायोलॉजी पढ़ने में एफर्ट लगता है उतने में Forestry की फोर यूनिट कवर हो जाती है। बस इतना थोड़ा आसान हो जाता है, अदरवाइज आपको इन पर भी ध्यान देना है। फिजिक्स केमिस्ट्री बायो कहाँ से पढ़ें, एक इशू ये भी रहता है। देखो भाई, अगर आपको जैसे ल्यूसेंट उठा ली, कोई टाइम पास इस टाइप की मैगजीनें उठा ली, बुक्स उठा ली, उनसे कोई फ़ायदा है नहीं। एक ऑप्शन है आप नीट के कुछ रिसोर्सेस, अगर आपके साथ में कोई ऐसा पर्सन है जिसने पीएमटी वगैरह की प्रिपरेशन की है, क्योंकि वो फिजिक्स केमिस्ट्री बायो तीनों पढ़ते हैं, तो उन्हें एक बेसिक आइडिया रहता है कि कौन-कौन से पॉइंट्स हैं जो इम्पोर्टेंट हैं। ब्लड कोएगुलेशन में कौन सी विटामिन यूज होती है, लैग हीमोग्लोबिन क्या है, बेसिक से जो उधर मोस्ट कॉमन क्वेश्चंस थे पीएमटी वगैरह के, ऑल इंडिया पीएमटी है या एमपी पीएमटी की, जो मोस्ट कॉमन क्वेश्चन थे वो यहाँ पर अपने काम के हैं, उतने में काम अपना हो जाता है। तो आप उन्हें देख सकते हैं, या इलेवन ट्वेल्थ की जो बायोलॉजी फिजिक्स केमिस्ट्री की बुक्स हैं उन्हें सिलेबस के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। लेकिन यहाँ जब भी आप अपने सेल्फ प्रिपेयर करें तो लास्ट एट लीस्ट लास्ट जो आपके बीस, इक्कीस और बाईस के जो मेंस हैं, इनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ज़रूर देख लें कि किस लेवल तक ये गए हैं, और उसके अकॉर्डिंग आप अपने जो भी रिसोर्सेस लें, चाहे आप नीट के लें या आ, एन जो अपनी एमपी बोर्ड है उसके लिए, आप अपने हिसाब से इनकी प्रिपेयर कर सकते हैं। इन्वायरमेंट के लिए, इनके लिए मार्केट में काफ़ी बुक्स हैं, आप अपने एंड पे ना इजीली कर सकते हैं। ट्राइबोलॉजी का एक लेवल से, बट इसमें ये ध्यान रखें कि कोई भी पार्ट लूप होल नहीं छोड़ना है। मैं फिर बार-बार आपसे यही बोलूँगा, ये एग्ज़ाम आप लोगों का है, इसमें MPPSC का कोई लेना देना नहीं है। आप जस्ट ऐसे एक अज्यूम करके चलिए कि मेरे पास एक किराना स्टोर है और मुझे वहाँ दो स्टाफ की रिक्वायरमेंट है। अब मैंने ऑनलाइन एप्लीकेशन निकाला, हज़ारों लोगों ने भर दिया। अब क्योंकि ये किराना स्टोर पब्लिक कंपनी है तो मैं किसी को भी उठा के नहीं रख सकता, नहीं तो आरोप लगेगा कि भाई भतीजावाद चल रहा है। तो मैंने एक सिंपल सा तरीका कर दिया कि भाई सब लोग दौड़ लो, जो सबसे आगे निकल जाएँगे तो वो दो लोगों को ले लूँगा। आपकी दौड़ स्टार्ट हुई और जो सबसे पहले जिन्होंने पॉइंट कवर किया, सबसे पहले आगे निकल गए वो, उन दो लोगों को उठा के मैं अपनी शॉप पे ले आया, बका के दौड़ते रहो, कोई फ़ायदा मतलब नहीं है। तो ये एग्ज़ाम आप लोगों के आपस का है। MPPSC के लिए जो भी सीट है कैटेगरी वाइज, जैसे ये आपकी रही, MPPSC को कोई लेना देना नहीं है खास इससे। उनका काम है कुछ टफ टाइप का पेपर बना दो, आप में से जो ऊपर आ जाएगा उसे वो सेलेक्ट कर लेंगे। तो ये कंपटीशन आपके बीच का ही है, आपके आपस में जो आपका कमरा है और आपके बगल वाला है उसी से फाइट है। तो आपको अपने एंड पे ये देखना है कि आप ये टेंथ ट्वेल्थ टाइप की वो जो प्रिपरेशन है वैसा नहीं है कि ये पीएच है, ये Forestry के नोट्स हैं, ये ट्राइबोलॉजी है, हमने इसे पढ़ लिया, मेरा काम हो गया। भाई तुम्हारा काम हो गया, सामने वाला कुछ और पढ़ के बैठ रखा था और उसका क्वेश्चन सही हो गया, तुम्हारा नहीं हुआ, तुम बाहर हो, वो अंदर है। सीटें बहुत ज़्यादा थोड़ी हैं। अब जैसे ई डब्ल्यू एस एक सीट के लिए फाइट है, ओ बी सी में फोर सीट्स के लिए फाइट है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा नहीं है, ये भी दो दो चार चार सीटें ही हैं। ये भले ही यहाँ पर ज़्यादा हो, लेकिन ए सी एफ के लिए तो वो बहुत लिमिटेड फाइट है ना भाई। तो जो भी पढ़ो, जितना ज़्यादा पढ़ सकते हो आप एक, क्योंकि पैसा इजीली समझ में आता है। जनरली अभी जैसे जो ए सी एफ वगैरह है फिफ्टी के अराउंड सैलरी है बगाए टी ए डी ए मिल के, मीन साल भर का छः लाख के आसपास। आप ऐसा मान सकते हो कि अगर आपको छः लाख साल भर के दिए जा रहे हैं तो वो कम से कम इतनी तो उम्मीद करेंगे ना कि भाई आप 500 पेज की बायोलॉजी पढ़ के आओगे। अगर 10 यूनिट है और सभी के पाँच पाँच सौ कर लोगे तो 5000 पेज हो गए। आपको वही छः लाख साल के दे रहे हैं अभी प्रेजेंट में। जब आपकी रिटायरमेंट होगी तब आपकी एक बेसिक एवरेज जो सैलरी है वो शायद है बारह पंद्रह लाख के ऊपर पहुंचेगी। जो पुराने रिटायर्ड हैं ढाई तीन लाख तो उनकी बेसिक सैलरी अभी बन रही है। आप लोगों के टाइम पे कई फाइनेंशियल कमीशन की वो आ जाएँगे, पे स्केल बढ़ जाएँगे, हो सकता है दस बारह लाख पर मंथ के आसपास सैलरी हो।
तो आप उस हिसाब से एक एक्सपेक्ट करके सोच सकते हैं कि आपको वो डिमांड क्या कर रहे हैं। एक छोटी सी बायोलॉजी है जिसे आपको पढ़ना है, कुछ पार्ट फिजिक्स का है, कुछ केमिस्ट्री का है, इसे कवर करके आपको एक ऐसी पोजीशन पे बिठा रहे हैं तो वो कम से कम आपसे इतनी उम्मीद करते हैं कि आप 500-600 पेज बायोलॉजी के लिए पढ़ लोगे, 500 पेज या 400 पेज की आप फिजिक्स पढ़ लोगे, इतना तो एटलीस्ट आप इतने ठीक ठाक पैसे के लिए कर ही सकते हो। तो उस हिसाब से आप थोड़ा सा आइडिया लेके कि ये थोड़ा सीरियसनेस के साथ उनकी तैयारी करें। सिलेबस वगैरह है, आप लोग आराम से डाउनलोड कर लेना, देख लेना, उसमें कुछ लंबा चौड़ा ऐसा कुछ है नहीं इसमें। ये Forestry की जो फोर यूनिट्स है उसका है। एक और याद करना रखना है इसमें कि जब भी आप तैयारी करें, मैंने फिर बार बार वही बोल रहा हूँ, ये टेंथ ट्वेल्थ की एग्ज़ाम नहीं है, syllabus to line to line follow नहीं किया जाता है। सिलेबस जस्ट आपको एक समझाने के लिए होता है। आप सिलेबस रखिए, एक बेसिक दे दें कि भाई कौन सा एरिया है, प्लस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखिए, उनको और सिलेबस को मिला करके जो एक एस्पेक्ट बनता है उसके हिसाब से आप प्रिपेयर करिए। आपको कई जगह सिलेबस से बाहर पढ़ना पड़ेगा। Forestry में कई बार है सिल्वीकल्चर सिस्टम आपके सिलेबस का ही नहीं है, उससे क्वेश्चन आया है 2020 में। वुड साइंस एंड टेक्नोलॉजी जो फॉरेस्ट यूटिलाइजेशन है, इसमें वुड साइंस से कई बार अच्छे क्वेश्चन बने हैं और वो इसके सिलेबस से दूर दूर कोई रिलेशन नहीं है, तो सिलेबस से बाहर जाते हैं क्वेश्चन, तो उस चीज़ को ध्यान रखें कि आप केवल syllabus to the point line to line syllabus follow नहीं करना होता है। अब एक मुद्दा होता है कि अच्छा ठीक है, बाकी तो आपकी बात है जो भी है ठीक है, प्रिपरेशन कैसे करें जो न्यू कमर्स है। तो देखो भाई, प्रिपरेशन करने के लिए आपको बेसिकली तीन पिलर्स की रिक्वायरमेंट है। फर्स्ट पिलर है आपके पेपर प्रीवियस ईयर के। ये पेपर आपको हेल्प करते हैं कि आपकी जो भी सिलेबस है, चाहे वो फिजिक्स केमिस्ट्री बायो हो, Forestry हो, वो सिलेबस को समझने में, क्योंकि सिलेबस लाइन टू लाइन देखने से समझ में नहीं आता क्या पूछ रहे हैं, कैसे पूछ रहे हैं। पेपर हेल्प करते हैं समझने में, एग्ज़ाम की लेवल को समझने में, और एग्ज़ाम के पैटर्न में ग्रेजुअली शिफ्ट होता है, वो किस टाइप से शिफ्ट हो रहा है उसी हिसाब से अपनी प्रिपरेशन को एडजस्ट करके नॉच ले आने के लिए। आप लोगों के पास पहले से ही काफ़ी पेपर हैं, जैसे ट्वेंटी का हो गया है, ट्वेंटी वन का है, ट्वेंटी टू का है, तीन तो ये Forestry के लिए है। फिजिक्स केमिस्ट्री बायो को समझना है तो आप एटीन और नाइनटीन में दो बार पेपर हुआ तो तीन पेपर और ले सकते हैं। Forestry के लिए आप इलेवन और फोर्टीन के पेपर को भी कुछ हद तक यूज कर सकते हैं, क्योंकि उनका सिलेबस ज़्यादा वास्ट था, यहाँ उतना नहीं है।
तो ये पेपर यूज करिए। पेपर को पढ़ोगे तो समझ में आ जाता है क्या पढ़ना है, लेकिन आप पढ़ें कहाँ से। एक तो ऑप्शन ये है कि भाई ये Hornbill के पायरेटेड है या लीगल है, बहुत सारे मटेरियल पहले से ही अवेलेबल है। मैं आपसे बोलूँ मार्केट में ये ये बुक्स है, आप इन्हें पढ़ लो, उसका कोई सेंस नहीं जाता है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए मार्केट में कोई बुक नहीं है, प्रैक्टिकली कोई नहीं है। और अगर आपको लग रहा है कि नहीं है तो आप उसे पढ़ लीजिए, ऑल the best. मेरे हिसाब से उनका कोई सेंस नहीं है, बस अपने मन को समझाने के अलावा। Hornbill का पहले से ही बहुत सारा फ्री रिसोर्सेस मार्केट में पड़ा हुआ है। हमारे एंड पे हम लोग कंटिन्यूस अपडेट करते हैं, एग्ज़ाम के जो पैटर्न में शिफ्ट होते हैं उसके हिसाब से हर साल एडिशन नए लेके आते हैं, क्योंकि चीज़ें समझ कई बार हमें लोगों को पुराने कॉन्सेप्ट में कुछ गड़बड़ लगती है, या एक लेवल के बाद जैसे सपोज आप 400 स्टूडेंट हो, एक स्टूडेंट अगर 100 टाइम अपने इशू रेज कर रहा है, 400 के भाई हो गए आपके 40,000 या 4,000 के अराउंड जो भी हुए। तो अब इतना जब हमारे पास बार-बार क्वेश्चन रेज किए जाएँगे तो चीज़ें समझ में आ जाती कि कहाँ पर इनके डाउट आ रहा है, कहाँ नहीं। सो धीरे धीरे करके कंटेंट रेगुलरली अपडेट किया जाता है। तो हमारे एंड पे आपको अपडेटेड स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, मार्केट में आपके पास पहले से ही है। नेक्स्ट पिलर आता है, आपने पैटर्न समझ लिया, पढ़ना क्या है वहाँ से व्यवस्था कर ली। थर्ड पिलर है प्रैक्टिस। आप जितनी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर सको। पेपर से मार्केट में सपोज Forestry का मैंने बोल दिया आपको, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो भी तो है, उसके मार्केट में ऑलरेडी बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, आप उन्हें देखिए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस Forestry के लिए चलो सपोज ये बुक है, मार्केट में इजली अवेलेबल है। फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के लिए भी बहुत सारी बुक्स हैं, नीट की है, एसएससी की है, टीजीटी पीजीटी है, बहुत सारे कुछ है जिनके ऑब्जेक्टिव आप अपने अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं। सेल्फ स्कोरर वगैरह मिल जाएगी। सेकंड हैंड ले लो, आपको कौन सा टॉप नॉच तो लेके ज़रूरत नहीं है एक लेवल के लिए। सेकंड हैंड थर्ड हैंड कोई बुक्स देख सकते हो उसमें, इस टाइप से आप एटलीस्ट लेके चल सकते हो। हम लोग क्या प्रोवाइड करवा रहे हैं Hornbill के एंड पे आपको फर्स्ट थिंग एक तो अपडेटेड स्टडी मटेरियल मिलता है। जो हम, हम लोगों का करंट एडिशन है उसे प्रिपरेशन, जो प्रिपरेशन वर्क है, बैकग्राउंड सबसे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का ही रहता है। सो करंट एडिशन हम लोगों ने प्रिपेयर किया है 125 पेपर्स, ये थोड़े ऊपर है, एग्जैक्ट फिगर शायद 29 के अराउंड है, तो 125 के अराउंड पेपर्स हैं। टोटल क्वेश्चंस इनके हो जाते हैं 18,000। इन क्वेश्चंस के बेसिस पर जो अपना एम पी पी एस सी का रिलेटिव, एम पी पी एस सी का जो रिलेटेड एरिया है उसकी कॉन्सेप्ट को समझते हुए सिलेबस और पी वाई क्यू के उसके हिसाब से आपका ये Forestry का स्टडी मटेरियल बनाया गया है। हिंदी इंग्लिश दोनों ही मीडियम में है। स्टडी मटेरियल यहाँ लिखा हुआ है 600 पेज, ये कुछ 550 के अराउंड, 560 के अराउंड होगा। थोड़ा बहुत ये मीन्स थ्योरी, कुछ कवर पेज है, इंडेक्स है, उस चीज़ों में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उनमें कवर हो जाता है, इसलिए ए सिक्स तक पहुंच जाता है। इसके साथ में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो हैं एमसीक्यू वो भी दिए जा रहे हैं ब्लैक एंड वाइट में, ये कलर में रहेगा या ब्लैक एंड वाइट में रहेगा। लगभग आपको अराउंड थाउजेंड पेज पहुंच जाएंगे। थाउजेंड पेज का जो साइज है वो आपके फोर्टी टू, फोर्टी थ्री क्वेश्चंस के हिसाब से ठीक है। और लास्ट थ्री एग्ज़ाम जो है बीस, इक्कीस, बाईस, बाईस, उसमें हम लोगों ने एवरेज जैसे किसी एग्ज़ाम में थर्टी सिक्स क्वेश्चंस, किसी में थर्टी सेवन, थर्टी एट तक, ये इस रेंज में हम लोगों ने इजीली कवर किया है, आराम से कवर हो जाता है। बस इसका मतलब ये नहीं मत लेना कि अभी 2022 का हुआ है और आपने 22 वाले नोट्स लेके बैठे हैं, 2020 वाले, और अभी जो 22 का दिसंबर में जो मेंस हुआ है उससे आप क्वेश्चन निकालें। जैसे जैसे एग्ज़ाम के पैटर्न में शिफ्ट आ रहा है, नोट्स ग्रेजुअली अपडेट किए जा रहे हैं उसी के हिसाब से। तो नए वाले फिट थे, पुराना वाला उतना फिट नहीं था, उसमें काफ़ी लूप होल्स थे। अभी वाला है जैसे ही 22 का एग्ज़ाम हुआ उसके बाद इन चीज़ों को एडजस्ट किया गया कि रिक्वायरमेंट क्या है। तो अभी 23 के हिसाब से वो 23-24 के लिए बिल्कुल प्रॉपर फिट है। 25-26 तक एग्ज़ाम में और शिफ्ट हो जाएंगे तो फिर बदलने की ज़रूरत पड़ेगी। ट्राइबोलॉजी है, ये केवल हमारे पास हिंदी में है, ये लगभग 100 पेज के अराउंड जा रही है। एमसीक्यू भी है इसमें, एमपीपीएससी ने जो वेरियस टाइप के एग्ज़ाम हुए हैं, फॉरेस्ट, सिविल और अदर एग्ज़ाम, उनमें जो भी अभी तक ट्राइबोलॉजी से क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सब के सब इसमें दे दिए हैं। इसके अलावा इन्वायरमेंट, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ये 4 यूनिट जो केवल हमारे पास इंग्लिश में है। और हम लोग आपसे जो चार्जेस ले रहे हैं वो केवल Forestry के ले रहे हैं। ये जो 5 यूनिट्स रहेंगी ये फ्री कम्प्लीमेंट्री है, लेकिन ये केवल Forestry के कोर्स के साथ हैं, कंप्लीट कोर्स के साथ। तो ये रहे इनके क्वेश्चंस हैं। ये वाले पार्ट जो है पूरा पीडीएफ में दिया जाता है, ये केवल प्रिंट में है। ओके, नेक्स्ट पार्ट रहा वीडियो क्लासेस। Forestry लगभग जो है सेवेंटी आवर लिखा हुआ है। होता क्या है, कोर्स जो है प्राइमरी कोर्स वो अराउंड सिक्सटी फाइव आवर में कवर हो जाता है। फाइव आवर हम लोग एक्स्ट्रा लेके चलते हैं, कहीं डिस्कशन हो, कुछ अपडेट्स देना हो, कुछ ऐसे टॉपिक जो सिलेबस का पार्ट नहीं है और लग रहा है कि नहीं उन पर कवर कर देना चाहिए, करंट में न्यूज़ ज़्यादा है उससे रिलेटेड, तो फिर वो फाइव आवर उसके लिए, तो अराउंड सेवेंटी आवर्स जाएंगे जो आपको ऐप के थ्रू मिल जाएंगे ऑनलाइन के लिए, और ऑफलाइन बैच आपका इंदौर में होगा। इनके लिए हम लोगों ने कांटेक्ट किया है। इसमें बायोलॉजी कुछ हद तक मैं ही पढ़ाऊँगा आपको, इन्वायरमेंट वाला पार्ट कुछ मैं ही डिस्कस करूँगा, और फिजिक्स, केमिस्ट्री और ट्राइबोलॉजी के लिए अदर एजेंसी है। इनके लिए जिस हद तक हम लोग पढ़ा सकते हैं एक लेवल तक, जो आपको कोर कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए, जो सबसे ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो क्लियर हो जाए, वो उतना इनफ रहेगा आपको। बिल्कुल नीट का एग्ज़ाम तो पढ़ाना नहीं है, तो लगभग टेन टू ट्वेल्व आवर में, ट्वेंटी आवर में ये चीज़ है, ट्वेंटी ट्वेंटी लेके चल रहे हैं, कितने में कवर हो जाएंगे ये। इस वाले पार्ट के आप लोगों से कोई चार्जेस नहीं लिए जा रहे हैं, ये कम्प्लीमेंट्री है Forestry कोर्स के साथ। इस पार्ट के नोट्स या वीडियो Forestry के, आपने अगर केवल वीडियो लिया है या आपने केवल नोट्स लिया उसके साथ नहीं है। ये वाला पार्ट जो है, अगर आपने कंप्लीट कोर्स लिया है, जो फ़ी है एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड, उसी के साथ दिया जा रहा है, क्योंकि उसमें हमें इतना रेवेन्यू जनरेट हो जाता है, इतना स्पेस मिल जाता है कि हम लोग उसे प्रोवाइड करवा पाएँ। इंडिविजुअल के साथ बैकग्राउंड कॉस्ट इतनी ज़्यादा होती है कि वो हमारे लिए स्पेस पॉसिबल नहीं हो पाता है। नेक्स्ट है कि भाई ऑफलाइन बैच कब से स्टार्ट होगा, होगा कि नहीं? भाई होगा। ये जो अपना भंवरकुआं रीजन है, उसी रीजन में कुछ इंस्टीट्यूट्स हैं, उनसे कम्युनिकेट किया है कि भाई हमें वन मंथ का, हम लोग खुद वन मंथ का लेके चल रहे हैं। जनवरी फर्स्ट वीक से स्टार्ट होगा और जनवरी एंड तक ख़त्म हो जाए, ट्वेंटी डेज़ में पूरा कोर्स हो जाता है। वो ये जब आपका ऑफलाइन होता है, ढाई तीन घंटे का बैच लिया तो बीस दिन में तीस से साठ घंटे इजीली कवर हो जाता है। तो वही एक भाई हमें एक घंटे वन मंथ का कोर्स कंडक्ट करवाना है जो शेयरिंग बेसिस पे है, तो उस हिसाब से हम लोग यहाँ पर ऑफलाइन लेके आ रहे हैं। जनवरी फर्स्ट वीक से रहेगा और जनवरी एंड या फरवरी के फर्स्ट वीक में ये लगभग ख़त्म हो जाएगा वहाँ पर। तो जैसे ही वो सेंटर फाइनल हो जाते हैं, आपको जो अपने टेलीग्राम चैनल्स वगैरह है वहाँ पर अपडेट कर दिया जाएगा। और जो ऑनलाइन बैच है वो अभी ट्वेंटी वन से ही, ट्वेंटी वन दिसंबर से स्टार्ट हो जाएंगे। प्लस जो ऑफलाइन भी लेना चाहते हैं उन्हें भी ऑनलाइन, जो ऑफलाइन ले रहे हैं उन्हें भी ऑनलाइन का एक्सेस दे दिया जाएगा, जिससे वो अगर जल्दी भी करना चाहते हैं तो यहाँ से कुछ चीज़ें देख के कवर कर लेंगे।
या वो अभी ज्वाइन कर लेते हैं तो ऑफलाइन जब होगा तब होगा, उन्हें ऑनलाइन का एक्सेस कंटिन्यू कर दिया जाएगा। नेक्स्ट मुद्दा रहता है कि ऑफलाइन में तो चलो ठीक है, पूछा बताई हो जाती है, ऑनलाइन में आप कैसे पूछोगे? या ऑफलाइन में सपोज आप थोड़े पीछे बैठे हुए आप क्लास में नहीं पूछना चाहते हैं, कई बार क्या है क्लास में पढ़ाते समय डाउट नहीं होता है, बाद में कहीं इधर उधर से क्वेश्चन किया तब डाउट हो रहा है, तो ऐसे डाउट के लिए क्या किया जाए? तो व्हाट्सअप और टेलीग्राम दोनों पर ही चैट ग्रुप बनाए जाते हैं। वहाँ पर जैसे इस टाइप से कर दिया जाता है कि जैसे एमसीक्यू सेक्शन, वहाँ पर हमारी साइड से कुछ डेली अपडेट एमसीक्यू वगैरह डाल दिए जाते हैं। अपडेट वगैरह में हमारी साइड से जो भी क्लास वगैरह ले रहे हैं, पीपीटी वगैरह है, कुछ अपडेट्स हैं वो डाल दिए जाते हैं, यहाँ एमसीक्यू डाल दिए जाते हैं। और एक थर्ड सेक्शन है बातचीत का, यहाँ पर आपको जो भी डाउट है वो डाल सकते हैं, अपने आपस में एक दूसरे से डिस्कस कर सकते हैं, आप उसका सबका कम्युनिकेशन होता रहता है, जिससे एक थोड़ी फीलिंग रहती है कि हाँ कुछ कंपटीशन है, लोग पढ़ रहे हैं, आप ही नहीं हो दूसरे भी लाइन में है। तो इस टाइप से टेस्ट सीरीज ऐप के थ्रू है। ऑफलाइन जब वहाँ इंदौर में स्टार्ट होगी तो ऑफलाइन भी मिल जाएगी, हालांकि ऐप के थ्रू भी रहेगी। टेस्ट सीरीज ऐप वगैरह आप लोगों के पहले से ही आइडिया रहते हैं। ये रही फ़ी स्ट्रक्चर, यहाँ पर कंबाइंड है 8500। इस फ़ी में आपकी जो जीएसटी है 18% और कुरियर चार्जेस वो इंक्लूडेड है, ठीक है। तो eight five double zero charge है Forestry की ऑनलाइन ऑनलाइन क्लास और स्टडी मटेरियल का। इंदौर में जो ऑफलाइन है उसका है टेन थाउजेंड, जो डेढ़ सौ डेढ़ हज़ार रुपये का एक्स्ट्रा पड़ेगा। वो आप लोगों की जो नंबर है उसके हिसाब से जो वहाँ का बेसिक कॉस्ट है वही है केवल, उसमें एक्स्ट्रा हमारी साइड से कुछ नहीं लिया गया आपसे। अब इसमें जो रेवेन्यू है तो उससे आपको ये कम्प्लीमेंट्री दिया जा रहा है। टेस्ट सीरीज सेपरेट है, ये five hundred means four ninety nine की है, तो फाइव फाइव हंड्रेड ही पड़ रही है वो। अगर आप इसमें इंडिविजुअल कुछ लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, उसके साथ क्लास के साथ केवल क्लास है, आ, नोट्स के साथ केवल नोट्स है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही है, इनके साथ आपको वही मिलेगा। ये वाला पार्ट केवल कंबाइंड के साथ है। टेस्ट सीरीज जो है इसका ये शेड्यूल है, एक तारीख से वन जनवरी से स्टार्ट हो रही है और लास्ट है ट्वेंटी ट्वेंटी फेब, इक्कीस फरवरी को ये फुल लेंथ ख़त्म कर रहे हैं। फुल लेंथ इनके यहाँ से गैप थोड़ा ज़्यादा होगा, ग्यारह से इनके ग्यारह फरवरी से फुल लेंथ शुरू हो जाएगी। इधर इनके यूनिट वाइज है।
और रेगुलर प्रैक्टिस बीच में चैनल के थ्रू होती ही रहेगी। एक मुद्दा रहता है कि क्लास अगर ज्वाइन करना है तो कैसे करना है। एक ट्रेडिशनल वे होता है कि भाई सेंटर पे जाओ, भाई हमें दे दो पैसे लो और काम ख़त्म। यहाँ कैसे करना है, इंस्टीट्यूट का कॉन्टैक्ट नंबर है, आप उस पर कॉल कर सकते हैं, उस पर व्हाट्सएप टेलीग्राम पर सीधा मैसेज कर दो, एम पी पी एस सी लिख के मैसेज ड्रॉप कर दो, छोड़ दो। हमारी साइड से आपको रिस्पॉन्ड आ जाता है, जिसमें एक प्रोस्पेक्टस, स्टडी मटेरियल के सैंपल, जो डेमो क्लास हैं वो सारी वहाँ शेयर कर दी जाती है आपको। आप उन्हें देख लीजिए। जो प्रोस्पेक्टस है उसमें यूपीआई आईडी वगैरह दे रखी है, उस पर आप पेमेंट करके आपको वहाँ अपने तरफ से फोर डिटेल्स देनी है। फर्स्ट आपका पूरा नाम, सेकंड आपका कॉन्टैक्ट नंबर। ये कॉन्टैक्ट नंबर वो दीजिए जो आ, आप फ़ोन व्हाट्सएप और टेलीग्राम दोनों पे यूज करते हैं। दोनों का सेम ही नंबर देना क्योंकि एक ही साथ इंटीग्रेट आईडी हो जाती है। आपका जीमेल आईडी, एग्ज़ाम का नाम क्या है, जैसे आपका सपोज एमपी फॉरेस्ट है तो आप यहाँ पर लिखेंगे M P P S C two thousand twenty three और आपका courier address with pin code, पूरा स्टेट का भी नाम लास्ट में मेंशन कर देना। इसे प्लस आपने जो पेमेंट किया उसका स्क्रीनशॉट शेयर कर देना। हमारी साइड से अराउंड थ्री टू फोर आवर लग जाएंगे प्रोसेसिंग में, कई बार जल्दी भी हो जाता है, कई बार थोड़ा डिले, तो एवरेज है थ्री आवर्स। थ्री आवर में हम लोग आपको रिस्पॉन्ड कर देंगे। ये वैसे प्रोस्पेक्टस में पूरी डिटेल्स दी गई है, हम लोग रिस्पॉन्ड कर देंगे और आपका कोर्स ही स्टार्ट हो जाएगा। स्टडी मटेरियल जैसे ही हमारे यहाँ से कुरियर होता है तो हम लोग उसकी ट्रैकिंग आईडी शेयर कर देते हैं, आप अपने एंड पर उसे ट्रैक करते रहिए और डिलीवर्ड हो जाए तो फिर दोनों एंड पे मैसेज आ ही जाते हैं उसके। जो नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में दिए जाने वाले हैं वो सीधे आपके व्हाट्सएप टेलीग्राम पे शेयर कर दिए जाते हैं। नेक्स्ट मुद्दा है एग्ज़ाम के पैटर्न में किस टाइप से चेंजेस आ रहे हैं। जो उसके कोर चेंजेस हैं उन्हें तो एक्सप्लेन करना यहाँ Orientation में इतना पॉसिबल नहीं हो पाता है। आ, वो जैसे जैसे आपके क्लास रेगुलर बैच पे चलती है वहाँ बीच में ही समझा दिया जाता है, क्योंकि हर एक टॉपिक वाइज उन चीज़ों में वेरिएशन आते हैं। यहाँ एक रफली दिया जाए तो मैं एक दो मॉड्यूल सीधा लेके चल रहा हूँ। जो आपकी यूनिट वन है उसमें कौन कौन सा पार्ट है, जैसे हम लोग एक तो जनरल Forestry समझते हैं, उसमें एक स्टेट स्पेसिफिक पार्ट है, सिल्वीकल्चर है और ट्री स्पीसीज है। इसमें मैंग्रोव्स एंड कोल्ड डेजर्ट दो तीन पेज का मैं मटेरियल ज़रूर ऐड कर देता हूँ वहाँ, इस उम्मीद में कि इससे कोई क्वेश्चन टपक आएगा कभी ना कभी, या फिर ये थोड़ा बहुत इधर उधर हेल्प कर देता है, तो इसलिए ये दो तीन पेज हैं यहाँ, इससे अभी तक कोई क्वेश्चन नहीं आया। अदर पैटर्न में देखें तो जैसे जनरल Forestry है, इससे टेन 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 सीधे दस क्वेश्चन आ रहे हैं।
जनरल Forestry क्या है भाई? Forestry में क्या है, बहुत सारा पार्ट है आपके, लगभग छब्बीस सत्ताईस सब्जेक्ट है, ट्वेंटी सिक्स के अराउंड सब्जेक्ट्स हैं। सभी सभी सब्जेक्ट आप नहीं पढ़ते हो, कुछ ऐसे सब्जेक्ट होते हैं या कुछ ऐसे एरिया है डिस्कशन के जिसका किसी भी सब्जेक्ट से कोई लिंक नहीं है। ब्रांडिस की अपॉइंटमेंट होती है, फर्स्ट आईजीएफ बनते हैं, इसका किस सब्जेक्ट में ऐड करोगे, तो इन सबको जो कहीं नहीं फिट होता उसे उठा के यहाँ डाल दिया। दूसरा, हर सब्जेक्ट की कुछ जो छोटी छोटी स्पेसिफिक पॉइंट्स होते हैं उन्हें सबको समरी कर दी। मीन्स जैसे मेंसुरेशन के कोई फादर हुए, बॉटनी के फादर हुए, जूलॉजी के फादर हुए, सारे फादरों को लेके एक टेबल बना दिए। वो सारी चीज़ें यहाँ जनरल Forestry में आ जाती हैं और उससे अपने लगभग दस क्वेश्चन आ जाते हैं और आपके जो नोट्स हैं उसमें दस में से दस लगभग आ जाते हैं, कभी नौ आ जाते हैं, नहीं बाय लार्ज दस के दसों कवर कर लेते हैं। एक है स्टेट स्पेसिफिक, स्टेट ट्री कौन से है, स्टेट बर्ड कौन से है, स्टेट में कौन सा फॉरेस्ट एरिया ज़्यादा है, कौन सा नेशनल पार्क बड़ा है छोटा है, टाइगर रिजर्व कौन सा है, ये वाला एरिया है। टाइगर रिजर्व वगैरह को हम लोग यहाँ ज़्यादा कवर नहीं करते क्योंकि वाइल्ड लाइफ वाला पार्ट आपके में स्पेसिफिक है, जो बेसिक है स्टेट का। इससे सिक्स सिक्स क्वेश्चन आए थे, अभी ट्वेंटी टू वाले में केवल एक ही क्वेश्चन आया है। सिल्वीकल्चर से थ्री थ्री की जगह इस बार चार क्वेश्चन निकल आए हैं सिल्वीकल्चर से। आ, जिन लोगों को मॉड्यूल वन अभी हाल फिलहाल में डिलीवर्ड हुआ है तो कुछ एडिशन में एक थोड़ा लूप होल था कि यहाँ टू लिखा हुआ है तो वो चला गया। अभी इसमें सिल्वीकल्चर से फोर क्वेश्चन आए हैं और ट्री स्पीसीज से टू क्वेश्चन आए। बाय लार्ज अगर हम लोग कैलकुलेट कर लें तो दो चार छः एक सात दस सत्रह, सेवनटीन क्वेश्चंस आपके अकेले मॉड्यूल वन से आए हैं, जो हंड्रेड पेज का मटेरियल है और इससे आपके सेवनटीन क्वेश्चंस निकल आए। सेकंड यूनिट जो है आपकी, second module, four unit four modules. Second में दो सब्जेक्ट है, फॉरेस्ट मेंसुरेशन और फॉरेस्ट यूटिलाइजेशन। इसमें क्या है भाई, यहाँ पर शायद एक एक दो दो क्वेश्चन आए, एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन और यहाँ तीन क्वेश्चन मेंसुरेशन के तीन आए थे बीच में, हाँ इक्कीस में, और यहाँ पर अभी फिर अगेन एक आया और यहाँ पहले भी एक क्वेश्चन आया था। यूटिलाइजेशन से नाइन क्वेश्चन नाइन और अभी इस बार इलेवन क्वेश्चन आए। तो रफली देख लो कि इस बार ट्वेल्व टोटल क्वेश्चन आए हैं मॉड्यूल टू या यूनिट टू से, अदरवाइज नाइन ट्वेल्व ये क्वेश्चन रहे और यहाँ टेन।
तो रफली मान लो कि आपका एक मॉड्यूल जो है वो टेन ट्वेल्व टेन ट्वेल्व, इसमें एट्टी फोर एट्टी फाइव कुछ पेजेज हैं। अगर एट्टी फोर एट्टी फाइव से आपके टेन क्वेश्चन निकल रहा है तो अच्छा रेशियो है। सिमिलर आपके मॉड यूनिट थ्री यूनिट फोर है, मॉड्यूल थ्री मॉड्यूल फोर, उसमें इस टाइप के जो एनालिसिस है वहाँ मिल जाएगी, क्वेश्चंस पूरी समरी मिल जाएगी उसके स्टार्टिंग में इंडेक्स के साथ, वहाँ पर आप इन्हें चीज़ें देख लेंगे। लास्ट में भाई हमारे जो परफॉर्मेंस है ठीक ठाक है, first second third fourth fifth वाले भी भाई साहब अपने यहाँ से हैं, लेकिन उन्होंने डायरेक्ट परचेज नहीं किया था, फ्रेंड सर्कल के थ्रू है वो, तो उन्होंने तो अपडेट किया था, लेकिन क्योंकि हम लोगों ने डायरेक्ट भाई नहीं थे तो इसलिए उन्हें यहाँ पर ऐड नहीं किया गया। तो सिक्स एशिया बने थे, फाइव अपने यहाँ से थे। आर एफ ओ के केस में टोटल नाइन्टी हुए थे, उनमें से सिक्सटी वन अपने यहाँ से थे। परफॉर्मेंस ठीक ठाक I F S में भी है, उसमें एक सौ आठ I F S थे टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में, उसमें ट्वेंटी वन अपने यहाँ से थे, इस बार थोड़ा ठीक रहा। वन फोर्टी नाइन में से थर्टी फाइव है, और उम्मीद है कि दिस ईयर 2023 का जो बैच है, ये 22 का रिजल्ट है, हम लोग शायद है 75 या 80 के आसपास कवर कर लेंगे। इस बार थोड़ा अच्छा गया है, तो आउट ऑफ वही 149 मीन्स हम लोग 50 परसेंट I F S इस बार कवर कर लेंगे। इसके अलावा भी और भी स्टेट हैं, एम पी उत्तराखंड है, यूपी है, गुजरात है, इनमें भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। बस ये है कि सभी का डाटा मेंटेन करना वो इतना कोई फ़र्क यहाँ पर मतलब नहीं है उसका। एक लास्ट क्वेश्चन है, आप में से काफ़ी लोग बोलते हैं कि मैं आपसे बार बार क्यों बोल रहा हूँ कि टेंथ ट्वेल्थ का एग्ज़ाम नहीं है। हमारे एंड पे आप लोगों की साइड से दुनिया भर के क्वेश्चंस आते हैं। एक क्वेश्चन आता है पढ़ने के एंगल पे, आप बहुत ज़्यादा पढ़ा रहे हो, सिलेबस में तो इतना है नहीं, आपने इतना पढ़ा दिया है, आपके नोट्स में इम्पोर्टेंस इम्पोर्टेंस क्या है, कौन सा पार्ट है जिसे हटा दें। तो भाई साहब फर्स्ट थिंग, हम लोग ऑलरेडी वही पार्ट आपको देते हैं जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। आप इस टाइप से नोट्स बनाए गए हैं कि आप back to back front line से लेके एंड लाइन तक पूरा पढ़िए, उसे कुछ छोड़ना नहीं है उसमें। ये सर्विसेज ऐसी नहीं है कि आपको कुछ छोड़ छाड़ के काम चले, नहीं तो फिर थोड़ी लीथल हो जाती हैं, दिक्कतें बढ़ जाती हैं। तो आप पूरा पढ़िए।
जो इम्पोर्टेंट नहीं होता है हम लोग कोशिश करते हैं कि उसे ना डाला जाए, हम लोग खुद ही उसे हटा देते हैं। यहाँ पर भाई हमारे पास बहुत ज़्यादा चीज़ें होती हैं, फिर भी हम लोग अननेसेसरी हटा देते हैं, या ऐसी पॉइंट्स जिनकी कम संभावना है। कई बार जैसे तीन चार क्वेश्चन बाहर निकल जाते हैं, वो क्यों निकलते हैं? क्योंकि कुछ ऐसे एरिया होते हैं जिनकी हमें पता होता है कि ये बहुत ज़्यादा है, यहाँ तक नहीं आएगा, तो इसलिए वो पार्ट हटा दिया। फॉर एग्जांपल जैसे फॉरेस्ट मेंसुरेशन में 21 के पेपर में आया था कोनीमीटर का, ट्री क्राउन को मेजर करने के लिए यूज करते हैं। हम लोग आईएफएस वालों को उसे पढ़ाते हैं, जो एकेडमिक एग्जाम है आईसीआर के उन्हें सबको पढ़ाते हैं, आपके में नहीं था यह। क्यों नहीं था? क्योंकि ये लगता है ये थोड़ा एक्स्ट्रा पॉइंट हो गया, बहुत ज़्यादा आगे हो गया, यहाँ तक आपका एग्जाम नहीं पूछेगा, लेकिन उन्होंने पूछ लिया। स्वीडिश बार्क गेज है, उसे चिसल, क्योंकि वो चिसले वो उसमें ऐड करके निकालता है। चिसल ये भी पूछ सकते हैं, यहाँ पर पूछ लिया मेंसुरेशन में, हम लोगों को उम्मीद नहीं थी। तो इस टाइप से कई बार चीज़ें हम लोग छोड़ देते हैं जो हमें यहाँ पर इम्पैक्ट दे जाती है। तब भी ओवरऑल ठीक है। अगर आपको सपोज फोर्टी क्वेश्चंस आ रहे हैं और अगर आप उसमें से थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स भी कवर करके आ रहे हैं तो भाई बहुत बेटर परफॉर्मेंस है आपकी। ये मीन सपोज सपोज पैंतीस का आपका सेवेंटी और ट्वेंटी का कितना हुआ इसका हाफ, मतलब अठारह, हाँ अठारह मीन्स एट्टी एट परसेंट के आसपास, eighty seven, eighty eight percent के आसपास परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो कौन सी बुराई है इसमें। एक तो ये रहा। सेकंड है how much we read. हालांकि हम लोग पहले ही से देख लेते हैं। हाँ, एक दिक्कत आती है आँख की। देखो भाई, फर्स्ट थिंग आँख में आ, कई बार बोलते हैं हमें क्लियर नहीं दिखता है, क्या करें भाई, नौकरी ही ऐसी है। जंगल में आप खड़े हो, सामने टाइगर झाड़ियों में दुका है, आपको दिख ही नहीं रहा है, तो आप उसके बीच में कलर जो है कॉमोफ्लैग कर दिया, एनिमल कॉमोफ्लैग कर देते, आप आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे, आप तो एक टाइप से वहाँ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लिए लाइबिलिटी क्रिएट हो जाते हो। तो जो विजन के इशू है उन पर ध्यान रखें। अगर कलर के इशू है तो आप डेफिनेटली वहाँ पर उसके लिए आप डिस्क्वालीफाई है, बेहतर है आप उस पर ना जाएं, प्रिपरेशन करने का कोई मतलब नहीं है। सेकेंड थिंग है, इशू आता है विजन से ही है, लेकिन आपका नंबर है। अब नंबर का आता है कितना परमिटेबल है। आईएफएस में माइनस फोर तक परमिट करते हैं वो लोग, इससे ऊपर नहीं, क्योंकि आईएफएस का एक लेवल है।
स्टेट पीएससी में भी एल आर होना चाहिए, लेकिन होता क्या है कि हम लोग जब भी नीचे जैसे अपना अहिल्याबाई में भेज दिया मेडिकल कॉलेज में मेडिकल के लिए, यही जिन्होंने जहाँ भी करवाया, वो जो डॉक्टर है उसे कोई खास लेना देना नहीं है, कोई फैमिली का थोड़ी है तुम्हारे। तो उसे अगर तुम साढ़े तीन का भी मिल गया ना तो बोल देगा ठीक है भाई ये डिस्क्वालीफाई है। थ्री मिल गया बोला डिस्क्वालीफाई है। तो क्या किया जाए? फर्स्ट थिंग, आराम से ईमानदारी से पेपर की तैयारी करो और पेपर निकालो, फिर इंटरव्यू निकालो। पहले ये होता था कि इंटरव्यू के टाइम पर फिजिकल होता था तो दिक्कतें थी, अब नहीं है। प्रीलिम निकालो, मेंस निकालो, इंटरव्यू निकालो, जब फाइनल सिलेक्शन लिस्ट में नाम आ जाए, अब आपको पता है कि आपका सिलेक्शन हो चुका है, आप दो तीन चीज़ें कर सकते हो। अगर आपका number suppose minus three point five या उससे नीचे है तो स्टार्टिंग में घबराने की ज़रूरत नहीं है। एक ऑप्शन है आपके पास, कुछ जो फूड वगैरह हैं, योगा प्रैक्टिसेस हैं, आयुर्वेदिक मेडिसिन है, आप कुछ उन्हें यूज करिए, वो एक एक डेढ़ डेढ़ तक नंबर कम कर देती है। साढ़े तीन वाले भी दो डेढ़ पे आए हैं, तो आप उन्हें यूज करिए। बीच में भी अगर आप स्टार्ट करते हैं, गूगल करो, काफ़ी चीज़ें मिलेगी। प्रॉपर किसी मेडिकल जो है आयुर्वेद वाले जो बी एम एस है उनकी हेल्प लें, ऐसा नहीं कि यूट्यूब पर सर्च कर लिया और बता दिया, तो कई बार निगेटिव इम्पैक्ट हो जाता है। तो किसी प्रॉपर जो है क्लिनिक है या डॉक्टर है उन्हीं पे संपर्क करके ऐसा करें। दूसरा है, कुछ नहीं हो पा रहा है तो आप लेसिक पे जा सकते हैं, लेकिन ये लेसिक पे स्टार्टिंग में जाने की ज़रूरत नहीं है। पहले आप अपना एग्ज़ाम क्लियर करिए, इसके बाद जाइए। और अगर कलर करेक्शन का दिक्कत दिक्कत है तो भाई उसका कोई समाधान नहीं है, वो तो फिर डेफिनेटली आप फिर उसके लिए डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं उसके लिए। और अगर कोई इशू बचा है तो फिर आप लोग कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह है ऑलरेडी कम्युनिकेट कर सकते हैं, कॉल करके हमारे यहाँ से पूछ सकते हैं। और यहाँ तक ही था, जो भी होगा फिर अपन नेक्स्ट क्लास से आगे बढ़ लेंगे। जो भी इशू रहेंगे धीरे धीरे कॉन्सेप्ट अदर चीज़ों पर डिस्कस अपने चलते रहेंगे। धन्यवाद।